नींबू का प्रयोग तंत्र क्रियाओं में खूब किया जाता है और इसका असर क्विक दिखता भी है। तो आज हम आपसे यही साझा करने वाले हैं। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। जीवन में जब परेशानी बढ़ जाए, खास करके जो युवा वर्ग हैं, जो जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, इनके जीवन में स्ट्रगल ज़्यादा है। कभी-कभी तो जल्दी सेटल ही नहीं हो पाते, बहुत परेशानी। कभी-कभी मानसिक रूप से आप इतने बेचैन हो जाते हैं कि आप गलत कदम उठा लेते हैं। अब इन तमाम परेशानियों का क्या हल नहीं है? है ना? बहुत सारे उपाय हमारे ज्योतिष में बताए गए हैं और आज हम यही उपाय आपके लिए लेकर आए हैं। बहुत सिंपल है। आप महिला हैं, आप पुरुष हैं, आप बड़े हैं, बुजुर्ग हैं, कोई भी ये उपाय कर सकता है। अगर मानसिक पीड़ाओं से मुक्ति पाना चाहते हैं, आपके जीवन में स्वास्थ्य की समस्या है या धन की मुश्किलें परेशान कर रही है, आपको लगता है आपके ऊपर किसी ने कुछ कर दिया है, भाग्य साथ नहीं दे रहा है, कुंडली के दुर्योग परेशान कर रहे हैं, तब इन तमाम दुर्योगों से मुक्ति पाने के लिए, भाग्य का साथ लेने के लिए, भाग्य का साथ पाने के लिए एक छोटा सा प्रयोग आपके जीवन को बदल कर रख देगा। क्या करेंगे? देखिए, जो व्यक्ति पीड़ित है, चाहे वो स्वास्थ्य का हो या धन का हो या मानसिक टेंशन हो, कैसी भी पीड़ाएं हो, वो शनिवार, रविवार या मंगलवार की रात एक नींबू, नींबू आप हरा भी ले सकते हैं, पीला भी ले सकते हैं, कोई भी नींबू चलेगा, यहाँ पर कहीं कोई दिक्कत नहीं है। एक नींबू ले लें और इसको तकिए के नीचे रखकर सो जाएं, यानी ठीक माथे के पास। अगले दिन सुबह उठिए, नींबू के जो नींबू आपने तकिए के नीचे रखकर सोया है, उस नींबू को आप अपने घर में ही सोकर उठने के बाद या आपके बदले कोई और करना चाहे तो कर सकता है, दो टुकड़े चाकू की सहायता से करें। इसके बाद अपने घर से मुख्य दरवाजे से बाहर निकल जाएं। ये प्रयोग अर्ली मॉर्निंग कीजिएगा ताकि कोई आपको देखे नहीं, टोके नहीं, याद रखिए। तो ये आप जब काट लें, घर से बाहर, मुख्य दरवाजे से बाहर निकल जाएं। अब बाहर निकल कर जो दो टुकड़े हैं, दोनों हाथ में एक एक टुकड़ा ले लें। दाहिने हाथ का टुकड़ा बाएं तरफ और बाएं हाथ का टुकड़ा दाहिने तरफ फेंक दें, यानी आपका चेहरा होगा घर से मुख्य दरवाज़ा आपका जैसा भी है, ठीक सामने निकल जाइए, आपका चेहरा पूरब दिशा हो तो बहुत उत्तम। इसके बाद विपरीत दिशा में दोनों हाथ का टुकड़ा आपको फेंकना है, ठीक है, आपने समझ लिया, दाहिने हाथ का बायां तरफ और बाएं हाथ का दाहिने तरफ। इसके बाद बिना पीछे मुड़े आप घर के अंदर चले आइए।
धन की मुश्किलें आपको परेशान नहीं करेगी। अगर कुंडली का दुर्योग है वो भी समाप्त हो जाएगा और अगर स्वास्थ्य की पीड़ाएँ हैं वो भी शांत हो जाएगी, क्योंकि ये तमाम परेशानियों का एक ऐसा अचूक उपाय है जिसका कोई काट ही नहीं है। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।